जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस सीरीज में जिसमें हम न्यूज़पेपर का एनालिसिस करते हैं। The Hindu, Indian Express, editorial analysis आपको एग्जाम ओरिएंटेड देखने को मिलता है यहीं। तो आइए यहाँ पर आज हम फिफ्टींथ जैन का जो एनालिसिस है वो देखते हैं। छः बजे हर रोज़ आपके सामने एनालिसिस आता है, जिससे कि हर शाम छः बजे आप ये वीडियो जो है वो चैनल पर देख सकते हो। इस वीडियो को आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं Mayur Mogre. आप मुझे Facebook, instagram पर फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हो। लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। ये आपके लिए मैप बेस्ड एक्सरसाइज है, तो जल्द से जल्द बताइए ये कंट्री कौन सी है। तो वीडियो को पॉज कीजिए, इस कंट्री के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन लिखिए और फिर वीडियो को रिज्यूम कीजिए। आइए आज हम यहाँ पर जो न्यूज़पेपर है उस पर नजर डालते हैं। देखिए आज का जो न्यूज़पेपर है उसकी हालत कुछ इस तरीके की है कि छापने के लिए कुछ भी छाप दिया है, नहीं तो मोस्ट ऑफ the addition जो है उसका ऐसा है कि कल छुट्टी रहने की वजह से आज का जो एडिशन है वो नहीं आता है, और The Hindu जो है उसका तो आया भी नहीं है। लेकिन Indian Express जो उसको बड़ी चुल थी, कुछ ना कुछ छापना है तो चलो छाप देते हैं, और छापी भी ऐसी है कि मतलब एग्ज़ाम के मुकाबले कुछ मतलब ज़्यादा निकल नहीं रहा है। तो इसलिए एडिटोरियल छोड़कर हमें न्यूज़पेपर जो उस पर नज़र डालनी पड़ेगी, जो न्यूज़ है उससे एग्ज़ाम ओरिएंटेड जो चीज़ें हैं वो बाहर निकालनी पड़ेगी, ठीक है। तो इसलिए अगर आप एक्सप्लेन सेक्शन भी देखते हो, यही हालत हो गई है कि पेपर छापने के लिए कुछ भी छापेगा क्या रे बाबा, इतने एस्पिरेंट आस लगा के बैठे होते हैं, है ना। लेकिन इस पर जब ये सवाल पूछा गया तो Indian Express का जवाब जो है वो तो इस तरीके का था कि ये Indian Express का स्टाइल है, The Hindu को बोलो आज आया ही नहीं डरपोक, है ना। तो ये चीज़ हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है आज। तो चलिए यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ट्रंप के इम्पीचमेंट के बारे में बात की गई है, डिटेल में इस पर देखेंगे किस तरीके से इम्पीचमेंट होता है। और अगर हम जीएस पेपर टू देखते हैं तो उसमें आपको कंपेरेटिव स्टडी आती है अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूशन की, तो इसके लिए आप यहाँ पर देख सकते हो कि कैसे इंडियन प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट होता है और उसके कंपैरिजन में कैसे यूएस प्रेसिडेंट का इम्पीचमेंट होता है। अब यहाँ पर वैक्सीन जो है वो किसको मिलने वाली है, कैसे मिलने वाली है, उसके बारे में तो शॉर्ट में यहाँ पर जानने की कोशिश करेंगे कि आपको मिलेगी या नहीं, पता चल जाएगा। यहाँ पर गोल्ड के जो प्राइजेस है उसके बारे में बात की जा रही है। अगर आप इन्वेस्टर हो तो आप ये पढ़ सकते हो, बाकी एग्जाम ओरिएंटेड कुछ निकल नहीं रहा है। और आइडियाज पेज, एडिटोरियल पेज, एक भी एडिटोरियल काम का नहीं है भाई साहब, एक भी एडिटोरियल नहीं है। मतलब यहाँ पर कुछ ऐसे एडिटोरियल जो हमने ऑलरेडी देखे हुए हैं, कुछ ऐसे एडिटोरियल है जिसमें से कुछ निकल ही नहीं रहा है। अगर आप ये वाला देखोगे आफ्टर ब्लॉकिंग ट्रंप, मतलब बेसिकली इसमें बात क्या की गई है कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है उसके लिए क्लियर पॉलिसी का रहना ज़रूरी है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो उसको यहाँ पर बैन कर दिया गया है ना, उसको ब्लॉक कर दिया गया सोशल मीडिया से। तो अब ऐसे कई सारे प्रेसिडेंट या फिर पॉलिटिकल लीडर्स रहे हैं पूरी दुनिया में जो ऐसे, अ, विद्रोह तरीके की जो, अ, चीज़ें हैं पोस्ट करते हैं। तो क्या आप सभी को करोगे या फ्यूचर में आने वाले जो भी रहेंगे सबको करोगे? इसके लिए हमारे पास एक प्लो-, क्लियर पॉलिसी का रहना ज़रूरी है कि क्या ये ब्रीच हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, नहीं तो आप मनगढ़ंत आए और उसको बैन कर दिया, ऐसा गलत रहता है।
तो यहाँ पर क्लियर पॉलिसी क्या रहनी चाहिए इसमें, तो इसमें इन्होंने बताया नहीं है। तो अगर वो बता देते तो एग्जाम ओरिएंटेड हो जाता था, लेकिन नहीं बताया तो यहाँ पर कोई मतलब नहीं है, है ना। इस तरीके से हमें देखने को मिला। यहाँ पर वैक्सीन जो उसकी ट्रांसपेरेंसी रहना ज़रूरी है, तो ये हमने ऑलरेडी देखा हुआ है। यहाँ पर अगर आप देखो कि ग्रेट ट्रस्ट डेफिसिट, यहाँ पर अगर आप देखो तो फार्मर जो है, अगेन फार्मर के बारे में बात हो रही है, मतलब ये Indian Express और The Hindu जो है ये फार्मर को छोड़ने ही नहीं वाले हैं, ऐसा मेरे को लग रहा है। मतलब ये एस्पिरेंट को भूल ही चुके हैं, अब सिर्फ ये फार्मर को ही देखने वाले हैं। चलो ठीक है, फार्मर को जब तक देखते रहेंगे, हम भी इग्नोरेंट है, हम भी इग्नोर करते रहेंगे, ठीक है, डटे रहेंगे। यहाँ पर अगर आप देखोगे एज प्रेसिडेंट बिडेन यहाँ पर डिविडेंड यूएस ये स्टैब्लिश कर सकते हैं न्यू कन्वेंशन। तो देखिए इसमें भी कुछ ऐसे एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें निकल कर नहीं आ रही है। यहाँ पर न्यू ग्लोबल प्लेबुक निकल कर आ रही है, यूके ब्रिटेन जो है उसके बारे में बात की जा रही है, बाकी यूरोपियन यूनियन उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रॉब्लम्स कौन से कंट्रीज़ क्रिएट कर सकती है, कौन सी कंट्रीज़ नहीं कर सकती है। तो खास अगर आप देखोगे तो इसमें से भी कुछ एग्जाम ओरिएंटेड नहीं निकल रहा है, तो इससे टाइम वेस्ट करने में कोई मतलब नहीं है। और बाकी अगर हम न्यूज़पेपर, टोटल न्यूज़पेपर पर लास्ट में नज़र डालेंगे, पूरे न्यूज़पेपर पर स्टार्टिंग पेज से लेकर एंड पेज तक, और देखेंगे उसमें सीबीआई ये सारी जो बॉडीज़ है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, जिससे कि क्या होगा आपको एक कॉम्प्रिहेंसिव व्यू जो है वो मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले MM Academy App अगर आपने अब तक डाउनलोड नहीं किया है तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए, उसकी जो ऐड है अभी आपको देखने को मिलने वाली है।
MM Academy App को आपने डाउनलोड किया या नहीं? क्योंकि मेरे द्वारा जो कोर्सेस लाए जा रहे हैं, यहाँ पर तो आप डेमो लेक्चर देख रहे हो, लेकिन आपको जो असली लेक्चर्स है, जो असली माल है, वो आपको MM Academy App पर देखने को मिलेगा। मतलब मॉडर्न हिस्ट्री कंप्लीटली अवेलेबल है भाई साहब, जो इंडियन पॉलिटी है कंप्लीटली अवेलेबल है, एंशिएंट हिस्ट्री कंप्लीटली अवेलेबल है, जो एथिक्स है कंप्लीटली अवेलेबल है। तो इस तरीके के आपको जो लेक्चर्स है, आपको जो कोर्सेस है, वो आपको MM Academy App पर देखने को मिलेंगे और आप यहाँ पर हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट एंजॉय कर सकते हो। और ये जो हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट है ना, किसी को बताना मत, लोएस्ट प्राइजेस पर है। इतने कम प्राइजेस है, इतने कम प्राइजेस है, क्योंकि हमारी टैग लाइन ही है कि हर गांव से सितारे निकलेंगे और हर गांव से हम सितारे निकाल कर रहेंगे। इसलिए इतने कम प्राइजेस में कि जो एजुकेशन है, क्वालिटी एजुकेशन है, ये हर गांव तक जाए, हर इंसान तक पहुंचे और पैसों के वजह से जो एजुकेशन है उसको ना छोड़े, अपने जो ड्रीम्स है उसको ना मारे। इसीलिए हाईएस्ट क्वालिटी कंटेंट को एंजॉय कीजिए आपके मोबाइल फोन में, जहां पर आपको सभी G S 1 2 3 4, आप यूपीएससी बोलिए, स्टेट पीएससी बोलिए, किसी भी एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको ये जो प्रिपरेशन है इसमें 4 चांद, आप 10 चांद, 15 चांद, 20, 100 चांद सभी आपको यहां पर देखने को मिलेंगे। तो इसलिए फटाफट डाउनलोड कीजिए MM Academy App और वीडियोस को एंजॉय कीजिए।
तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमें जो आर्मी डे है वो आज देखने को मिलता है। तो आर्मी डे के बारे में आपको पता रहना चाहिए, ऑब्जर्व किया जाता है to commemorate the spirit और करेज ऑफ इंडियन सोल्जर्स, ठीक है। और ये अगर आप देखोगे तो हर साल 15 जैन को सेलिब्रेट किया जाता है, आर्मी डे सेलिब्रेट किया जाता है हर साल 15 जैन को, ठीक है। जो इंडियन आर्मी है उसको कमेमोरेट, जवान जो है उनको कमेमोरेट करने के लिए आर्मी डे सेलिब्रेशन जो है शुरू हुआ इन 1949, observed for seventy second time 2020 में। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे 2020 में ये सेवेंटी सेकेंड टाइम हुआ था, तो 2021 में कब होगा, सेवेंटी थर्ड टाइम हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आर्मी डे जो सेलिब्रेट किया जाता है to mark lieutenant general K M Cariappa, ठीक है। इन्होंने यहाँ पर कमांडर इन चीफ जो है वो टेक ओवर किया था इंडियन आर्मी का 1949 में, किससे, जनरल फ्रांसिस ये बुच्चर जो है उसके पास से। तो यहाँ पर बुच्चर जो है उसके पास से हमने लिया था, तो ये भी आपको पता रहना चाहिए, प्रीलिम्स में आपको नाम जो है वो पूछा जा सकता है। Indian army established on first April 1895, और मोटो अगर आप देखोगे तो सर्विस बिफोर सेल्फ, ये मोटो हमें देखने को मिलता है। तो ये भी चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर पता रहना चाहिए और ये ध्यान में रखिए। और उसी के साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे फील्ड मार्शल अगर हम के एम करियप्पा के बारे में देखते हैं तो ये first Indian commander in chief रहे इंडियन आर्मी के। उसी के साथ साथ इनका मिलिट्री करियर जो है काफ़ी खतरनाक तरीके का रहा है, स्पैनिंग ऑफ थ्री डेकेड्स। और सिर्फ दो ही ऐसे लोग हैं जिनको 5 स्टार रैंक जो है फील्ड मार्शल में मिला हुआ है, उसमें से ये एक है करियप्पा। और उसी के साथ साथ दूसरे अगर हम देखते हैं तो वो हमें देखने को मिलते हैं श्री साम मनीष काव, मनीष काव, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर पता रहना चाहिए। आ, तो ये नाम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, आपको इसके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन जो है वो रहनी चाहिए। तो डोनाल्ड ट्रंप यूएसए के ऐसे पहले राष्ट्रपति बने हैं जो दो बार इम्पीच किए जा चुके हैं। जी हाँ, देखिए एक बार तो कई सारे राष्ट्रपति इम्पीच किए गए हैं, जैसे कि एंड्रयू जॉनसन जो है वो 1868 में इम्पीच किए गए थे। उसी के साथ साथ अगर हम निक्सन देखते हैं तो उनको भी इम्पीच किया गया था। अगर हम बात करते हैं बिल क्लिंटन की तो उनको भी इम्पीच किया गया था। अगर हम बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप की तो उनको भी 2019 में पहली बार इम्पीच किया गया था। अब उसके बाद दोबारा इम्पीच किए गए हैं डोनाल्ड ट्रंप। तो अब यहाँ पर इम्पीच होने के बाद भी ऑफिस में कैसे टिके रहे और दोबारा इनको इम्पीच क्यों किया गया है जबकि इनका कार्यकाल जो है वो ऑलमोस्ट खत्म होने पर आ गया है। अब देखिए जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि Donald Trump impeached second time US president to set go on trial for insurrection. अब देखिए यहाँ पर जब इम्पीच किए गए हैं तो क्या अब ये ऑफिस से निकल गए हैं, ऑफिस से रिमूव किए गए हैं? जी नहीं, यहाँ पर जब इन्हें इम्पीच किया गया है, हालांकि इम्पीच्ड हो चुके हैं, मगर ऑफिस से रिमूवल के लिए अभी भी सीनेट में ये मैटर जाएगा और सीनेट डिसाइड करेगा कि इन्हें ऑफिस से रिमूव करना है या नहीं करना है। तो अब यहाँ पर ये जो टॉपिक है हमारा, ये हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से अगर हम देखते हैं तो जीएस पेपर 2 उसमें comparison of Indian constitutional schemes with that of other countries.
ये टॉपिक के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर हुआ क्या है, तो जब हम बात करते हैं इंपीचमेंट की, तो हमें हमारे कंट्री में भी, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी जो प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट है वो देखने को मिलता है। अब जब हम बात करते हैं हमारे राष्ट्रपति की और यूएसए के राष्ट्रपति की, तो उसमें डिफरेंस है, क्योंकि हमारे यहाँ पर डेमोक्रेसी है और यूएसए में भी हमें देखने को मिलती है, मगर हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, और अगर हम यूएसए की बात करते हैं तो वहाँ पर हमें प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट देखने को मिलती है। मतलब हमारे यहाँ पर जो राष्ट्रपति है वो उतने पावरफुल नहीं है जितने यूएसए के राष्ट्रपति हमें देखने को मिलते हैं, है ना। हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ पर प्रधानमंत्री है जो बहुत ज़्यादा ताकतवर या फिर पावरफुल माने जाते हैं। तो अब जब यहाँ पर बात आती है इंपीचमेंट की, तो हमारे भी संविधान में राष्ट्रपति की इंपीचमेंट की प्रोसेस दी हुई है और यूएसए के संविधान में भी उनके राष्ट्रपति की इंपीचमेंट प्रोसेस दी हुई है। अब दोनों को जब हम कंपेयर करते हैं तो सबसे पहली चीज जो निकल कर आती है वो ये है कि कौन से ग्राउंड्स पर जो राष्ट्रपति उनका रिमूवल हो सकता है। तो जब हम ग्राउंड्स ऑफ रिमूवल की बात करते हैं, इंडियन प्रेसिडेंट की जब हम बात करते हैं, तो सिर्फ एक क्राइटेरिया दिया हुआ है, वो है वॉयलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. मतलब अगर हमारे राष्ट्रपति संविधान का वॉयलेशन करते हैं तो उनको इंपीच किया जा सकता है। अब वॉयलेशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में क्या आता है? ब्राइबरी आती है, देशद्रोह आता है, क्या आता है, ये कोई भी चीज़ मेंशन नहीं की गई है। मतलब basically violation of the constitution को यहाँ पर डिफाइन जो है वो नहीं किया गया है। जब हम बात करते हैं यूएसए के राष्ट्रपति की, तो वो कौन से ग्राउंड्स पर रिमूव किए जा सकते हैं? पहला आता है ट्रीजन, मतलब देशद्रोह, दूसरा आता है ब्राइबरी, और तीसरा आता है other high crimes and misdemeanours, मतलब यहाँ पर दुष्कर्म जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये ग्राउंड्स है जिस पर यूएसए के राष्ट्रपति जो है वो रिमूव या फिर इंपीच जो है वो किए जा सकते हैं। अब सवाल आता है प्रोसेस का, प्रोसेस क्या होती है? सबसे पहले हम देखते हैं हमारे इंडियन प्रेसिडेंट की process, removal process, impeachment process, फिर हम जाएंगे यूएसए के ऊपर। सबसे पहले इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया का पार्लियामेंट है, है ना। पार्लियामेंट में parliament consist of what? Parliament consist of Lok Sabha, Rajya Sabha and president. जी हाँ, राष्ट्रपति भी हमारे पार्लियामेंट के इंटीग्रल पार्ट है। क्यों? क्योंकि किसी भी बिल को अगर कानून में तब्दील करना है, लॉ बनाना है, तो लोकसभा राज्यसभा से वो बिल पास होना ही चाहिए, लेकिन राष्ट्रपति जो है उसकी भी एसेट मिलना चाहिए, तब जाकर जो बिल है वो लॉ में तब्दील होता है। इसीलिए हमारे जो राष्ट्रपति है वो पार्लियामेंट का अभिन्न हिस्सा है, इंटीग्रल पार्ट है। अब यहाँ पर जब रिमूवल होता है तो उसमें क्या होता है? फर्ज कीजिए कि यहाँ पर लोकसभा जो है उसमें इनिशिएट हुआ है, ठीक है, हम यहाँ पर सिर्फ शॉर्ट में समझने की कोशिश कर रहे हैं। समझ लीजिए यहाँ पर लोकसभा में इनिशिएट हुआ है कि इनको रिमूव करना है, ठीक है, इंपीच करना है।
लोकसभा में इनिशिएट होने के बाद अब यहाँ पर हमें अलग-अलग मेजोरिटीज देखने को मिलती है। कुछ होती है सिंपल मेजोरिटी, जिसमें क्या होता है कि जितने भी लोग प्रेजेंट है और वोट करना चाह रहे हैं उसका 50% प्लस वन, है ना। मतलब समझ लीजिए कि अगर 100 लोग हैं तो हमें 51 वोट्स लगेंगे। फिर आता है दूसरा एब्सोल्यूट मेजोरिटी। एब्सोल्यूट मेजोरिटी का मतलब क्या होता है? मतलब होता है जितनी भी टोटल स्ट्रेंथ है, टोटल स्ट्रेंथ उसका 50% प्लस वन, है ना। सिंपल मेजोरिटी में क्या था, जितने वहां पर प्रेजेंट है, भले स्ट्रेंथ जो है वो हो अगर टोटल हाउस की 500, लेकिन प्रेजेंट अगर 100 ही लोग हैं तो फिर यहाँ पर 51 वोट्स ही सिर्फ लगेंगे, वो हो गया सिंपल मेजोरिटी। एब्सोल्यूट मतलब क्या है, यहाँ पर प्रेजेंट कितने भी रहो, लेकिन अगर चीज पास करना है तो 500 का ही हमें 50% प्लस वन लेना पड़ेगा। 251 जो वोट्स है वो यहाँ पर मिलने ही मिलने चाहिए, है ना। ये हो गया एब्सोल्यूट। ये मोस्टली हमें जो सरकार है वो बनाने के लिए काम आता है कि किसकी सरकार बनी है। फिर आता है इफेक्टिव मेजोरिटी। इफेक्टिव मतलब क्या है कि टोटल स्ट्रेंथ जितनी भी रहे उसमें से हम जो वैकेंट सीट है वो माइनस कर देंगे, ठीक है। फर्ज कीजिए कि यहाँ पर अगर 100 टोटल स्ट्रेंथ है, लेकिन उसमें से, अ, प-, 500 जो है टोटल स्ट्रेंथ है, लेकिन उसमें से 100 लोग जो है वो re-, resignation के थ्रू, डेथ के थ्रू जो सीट्स है वैकेंट हो गए, मतलब टोटल सीट्स हमें सिर्फ 400 ही देखने को मिल रही है। तो अब ये जो 400 है उसका 50% प्लस वन मतलब 201 जो है इतना यहाँ पर लगेगा, वो हो गया इफेक्टिव मेजोरिटी। एंड लास्ट में आता है स्पेशल मेजोरिटी। स्पेशल मेजोरिटी में कई टाइप आते हैं, जैसे एक टाइप हमें देखने को मिलता है कि two third of present and voting, present and voting मतलब जितने भी प्रेजेंट एंड वोटिंग है उसका टू थर्ड जो है उतने लगेंगे। दूसरा आता है two third of total strength, मतलब टोटल स्ट्रेंथ जितनी रहेगी 500 टोटल स्ट्रेंथ है उसका टू थर्ड लगेगा, ठीक है। तो ये हमें अलग-अलग टाइप की स्पेशल मेजोरिटी, ऑलरेडी मैंने अपने जो पॉलिटिकल लेक्चर्स है उसमें जो मेजोरिटीज है उसके बारे में कवर किया हुआ है, उसमें स्pe-, स्पेशल वीडियो जो है वो बनाया हुआ है। तो जब हम बात करते हैं हमारे राष्ट्रपति के इम्पीचमेंट की, इसमें कौन सी मेजोरिटी लगती है? इसमें लगती है स्पेशल मेजोरिटी। लेकिन स्पेशल मेजोरिटी में कौन सा लगता है? Two third of total strength, मतलब यहाँ पर two third of present and voting नहीं। नॉर्मली जो हमें, अ, हमारे संविधान में अगर संशोधन करना है, अगर चेंजेस करना है, ये वाली स्पेशल मेजोरिटी लगती है। लेकिन जब राष्ट्रपति का रिमूवल करना है, two two third of total strength यहाँ पर लगती है, ध्यान देना है आपको। तो यहाँ पर क्या होगा, two third of total strength जो है इससे अगर यहाँ पर पास हो जाता है लोकसभा में, फिर उसके बाद यहाँ पर ये जो मसला है जाएगा राज्यसभा में। फिर राज्यसभा में भी अगर two third of total strength से अगर पास हो जाता है, उसके बाद हम कहेंगे कि हाँ हमारे जो राष्ट्रपति है वो इम्पीच हो चुके हैं। समझ में आ गया आपको। अब हम बात करते हैं यूएसए की। अब जैसे हमारे पार्लियामेंट में लोकसभा राज्यसभा है, वैसे ही उनके इसको कांग्रेस कहते हैं, और कांग्रेस में senate and house of representatives जो है वो हमें देखने को मिलते हैं।
अब यहाँ पर होता कैसे है, तो देखिए हमारे यहाँ पर कैसा है, हमारे यहाँ पर जैसे हमने देखा है कि लोकसभा में इनिशिएट हुआ था, वैसे राज्यसभा में भी इनिशिएट हो सकता है। लेकिन जब हम बात करते हैं यूएसए के राष्ट्रपति की इंपीचमेंट की, तो सिर्फ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है उसमें इनिशियली इनिशिएट किया जा सकता है। और कोई भी जो इसका मेंबर होगा, फर्ज कीजिए कि ये मेंबर है, तो ये यहाँ पर बोल रहे हैं कि मेरे को डोनाल्ड ट्रंप को निकालने का है, मेरे को यहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप को इम्पीच करने का है, ठीक है, इनके मन में आ गया, सपना आ गया, इनको बोला हाँ करना है। लेकिन ये देखा जाएगा कि हाँ भैया ये वाले रीजन जो है इसके बलबूते पर ही हो रहा है या नहीं हो रहा है, है ना, क्योंकि ये ग्राउंड्स पर होना चाहिए। फिर एक बार अगर ये हो जाता है कि हाँ इनको अब रिमूव करना है, फिर आगे की प्रोसेस क्या रहेगी, आगे हमें कमेटी देखने को मिलती है। कमेटी जो है वो यहाँ पर थोड़ा आकलन करती है, फिर उसके बाद ये मेजोरिटी से अपना डिसीजन जो है वो पास कर देगी कि हाँ रिमूव कर सकते हैं। फिर उसके बाद हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है ये कंप्लीटली यहाँ पर आते हैं और ये मेजोरिटी से यहाँ पर पास करते हैं। मतलब यहाँ पर नॉर्मल मेजोरिटी लगती है, यहाँ पर कोई टू थर्ड वो थर्ड नहीं है, नॉर्मल मेजोरिटी जो है फिफ्टी परसेंट प्लस वन वो लगती है। और इस तरीके से अगर ये टोटल हो जाता है तो इम्पीच किए जाते हैं, ठीक है, मतलब ये इम्पीच हो गए हैं। मतलब अभी अगर आप देखोगे डोनाल्ड ट्रंप दो बार हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से इम्पीच किए जा चुके हैं। तो यहाँ पर जब इम्पीच किए गए हैं तो अब ये निकल गए हैं क्या, हाउस से रिमूव किए गए हैं क्या? जी नहीं, इम्पीच किए गए हैं, लेकिन हाउस से रिमूव होना, ऑफिस से रिमूव होना ही अलग बात है। ऑफिस से रिमूव होने के लिए सीनेट जो है ये आता है और यही सबसे बड़ा अड़थड़ा जो है वो बनता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर दो बार डोनाल्ड ट्रंप तो यहाँ से गुजर चुके हैं, अब यहाँ पर उनको जाना है सीनेट में। तो पहली बार में जब वो गए थे तो यहाँ से रिमूव नहीं किए गए थे, यहाँ से उन्हें वो जो चीज़ है वो अपोज नहीं मिला था, यहाँ से उनको समर्थन मिला था, क्योंकि यहाँ पर जो उनकी पार्टी है उसका यहाँ पर दबदबा है। तो अब यहाँ पर जब हम बात करते हैं सीनेट में जब जाता है तो वहाँ पर राष्ट्रपति को बताया जाता है कि भैया आप आपके इसमें कुछ कहना चाहते हो। जो जज है सुप्रीम कोर्ट के वो आते हैं, उनको यह जवाबदारी सौंपी जाती है कि वो यहाँ पर पूरा आकलन करे, इस पूरे कंडीशंस में देखे कि हाँ इनको रिमूव करना चाहिए, इम्पीच करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। फिर उसके बाद ये सारी चीज़ें होने के बाद जो सीनेट है वो वोटिंग करता है। अब इसमें कौन सी मेजोरिटी लगती है, तो इसमें two third of total strength जो है इसकी मेजोरिटी हमें देखने को मिलती है। मतलब सीनेट में बेसिकली क्या होता है, two third of total strength ये मेजोरिटी होती है, मतलब 67% समझ लीजिए। अगर ये हो जाता है फिर यहाँ पर जो ऑफिस है उससे भी रिमूव कर दिए जाते हैं, ठीक है, ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। मतलब इन शॉर्ट अगर देखा जाए तो ये फ्लो चार्ट आपको नजर आएगा। मतलब हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है उसमें यहाँ पर कोई भी मेंबर, एनी मेंबर जो है वो इंट्रोड्यूस कर सकता है इंपीचमेंट रिजोल्यूशन इन ग्राउंड्स पर। फिर उसके बाद यहाँ पर कमेटी जो है वो एनालिसिस करेगी, सब कुछ देखेगी, 51% सिंपल मेजोरिटी जो है उससे यहाँ पर पास करेगी। फिर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है वो डिबेट करेंगे, वो देखेंगे और फिर वो सिंपल मेजोरिटी जो है हाउस में उससे पास कर देंगे। फिर ये जाएगा सीनेट में।
अब सीनेट में क्या होता है, यहाँ पर प्रेसिडेंट को इन्फॉर्म किया जाएगा, सीनेट ट्रायल होगा जिसमें यूएस चीफ जस्टिस रहते हैं, जूरी यहाँ पर मेडअप रहती है, एविडेंसेस कलेक्ट किए जाते हैं। फिर उसके बाद यहाँ पर क्या होता है, वोटिंग होती है। वोटिंग में अगर 67% टू थर्ड जो है of total majority of senate, उससे अगर ये पास हो जाता है, मतलब रिमूवल फ्रॉम ऑफिस, यहाँ पर जो ऑफिस है उससे रिमूव कर दिए जाते हैं। ये पूरा प्रोसेस हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। एकदम आसान प्रोसेस है, एकदम सिंपल प्रोसेस है। कंपैरिजन में आपको पूछा जा सकता है, तो अगर आपको एग्जाम में पूछा जाए तो आप इजीली लिख सकते हो, है ना। अब आपके मन में ये भी सवाल आ रहा होगा कि डोनाल्ड ट्रंप को अभी उनके इतने दिन बचे हैं तो क्यों रिमूव किया जा रहा है। देखिए क्या होता है, अगर यहाँ पर इम्पीच होता है तो एक स्ट्रॉन्ग मैसेज भी जाता है। दूसरा ये है कि फर्दर जो पब्लिक ऑफिसेस है उसके, क्योंकि राष्ट्रपति जो होते हैं यूएसए के, वो सिर्फ दो बार राष्ट्रपति बन सकते हैं, है ना। उनका कार्यकाल होता है चार साल का, फोर इयर्स के लिए वो राष्ट्रपति रहते हैं, और फिर अगेन एक बार और चार साल के लिए बन सकते हैं, उसके बाद नहीं बन सकते। अब यहाँ पर क्या है, डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक बार बन चुके हैं राष्ट्रपति। अब अभी नेक्स्ट टाइम जब वो पार्टिसिपेट किए थे तब नहीं बने, है ना। अब हो सकता है कि अगले इलेक्शन में फिर से वो पार्टिसिपेट करे, तो ये ना हो, मतलब यहाँ पर अगर इम्पीच हो जाएंगे तो फिर फर्दर इसके लिए वो राष्ट्रपति नहीं बन पाएंगे। ऐसी चीज़ें जो है वो यहाँ पर निकल कर आ रही है, इसीलिए यहाँ पर इम्पीचमेंट जो है उसकी प्रोसेस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मतलब फर्दर गवर्नमेंट ऑफिस जो है वो होल्ड ही नहीं करेंगे, मतलब यार निकाल ही दो, ये इंसान ने इतना डेंजरस चीज़ें की है ऐसा बोल रहे हैं वो लोग, तो मतलब निकाल ही दो यार, रखो ही मत। ऐसी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है। नेक्स्ट यहाँ पर आ रहा है कि वैक्सीन जो है वो यहाँ पर किसको मिलनी चाहिए या किसको मिलेगी। तो देखिए जनरल गाइडलाइन जो दिए गए हैं, वैक्सीन जो है is only for the people over the age of 18 years. मतलब अगर आप 18 साल से कम हो तो आप भूल जाओ, ठीक है, आप मतलब वैक्सीन आप ले ही नहीं सकते हो, हाँ, हाँ, आपको जाना ही नहीं है वहाँ पर। वैक्सीन जो है आर नॉट इंटरचेंजेबल, मतलब सेकेंड डोज जो है will have to be of the same vaccine administered as the first dose. यहाँ पर इंटरचेंजेबल नहीं है कि मतलब यहाँ पर बेसिकली क्या है, दो वैक्सीन हमें यहाँ पर देखने को मिल रही है, ठीक है। इन ऑल अगर आप देखोगे दो वैक्सीन है, एक है कोवैक्सीन और दूसरी है कोविशील्ड, ठीक है। तो दो वैक्सीन हमें देखने को मिल रही है, इंटरचेंजेबल नहीं है। अगर आपने कोवैक्सीन का लिया है तो वही डोज जो है वो आपको फिर से लेना पड़ेगा। वैक्सीन जो है यहाँ पर कॉशन के साथ देना है, उसी के साथ जो हिस्ट्री है वो यहाँ पर देखना है। अब वैक्सीनेटर जो है वो both vaccine at two degree Celsius eight degree Celsius जो है लाइट से प्रोटेक्ट करके रखेंगे, है ना। तो ये हमें देखना है। स्पेसिफिक गाइडलाइंस अगर हम देखते हैं, वैक्सीन जो है वो एडमिनिस्टर नहीं की जा सकती है बिलो थ्री कैटेगरीज। पहला तो है कि अगर उसको एलर्जिक रिएक्शन वगैरह हुई है प्रीवियस डोज ऑफ कोविड नाइन्टीन की, तो उसको यहाँ पर नहीं दिया जाएगा। जिसने यहाँ पर इमीडिएट या फिर डिलेड ऑनसेट जो एलर्जिक रिएक्शन की वो यहाँ पर ली है उनको नहीं दिया जाएगा। प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग वुमेन जो है उनको यहाँ पर नहीं दिया जाएगा, है ना। तो ये हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि इनको यहाँ पर वैक्सीन जो है वो नहीं मिलेगी।
उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हेल्थ कंडीशन जो है वो इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। अगर कोई पास्ट हिस्ट्री रही है कोविड इन्फेक्शन की तो एकदम से आप आ गए तो वहाँ पर भी नहीं, कुछ आपको यहाँ पर टाइम पीरियड मिलेगा कि भैया रुक जाओ थोड़ा सा, आप अच्छे हो रहे हैं नहीं, ये सब, ठीक है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर क्रॉनिक डिसीज अगर किसी को है तो ये सारे देखे जाएंगे। एडवर्स रिएक्शन अगर हम देखते हैं तो माइल्ड एडवर्स इवेंट देखने को मिले हैं, मतलब कुछ टेम्परेचर जो है एक सौ सौ ऐसे एक सौ दो टेम्परेचर देखने को मिला है, 48 आवर्स तक थोड़ी वीकनेस जो है वो देखने को मिली है, है ना। तो इस तरीके से कुछ हमें देखने को मिला है और ये पेन किलर ये सारी चीज़ें उसमें दी गई है। और रेयर एडवर्स इवेंट जो है इसमें आपको देखने को मिलता है। तो मतलब इतना बड़ा कोई डैमेज नहीं है। और इसी से रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ निकल कर आती है कि भैया यहाँ पर लोगों को जो ट्रस्ट है वो दिलाना बहुत ज़रूरी है। लोगों को अगर ट्रस्ट रहेगा तो बहुत अच्छा रहेगा, लोगों को ट्रस्ट नहीं है तो फिर कोई वैक्सीन जो है वो लेगा नहीं। इसलिए आप देखोगे तो बड़े-बड़े लोगों को जो सेलिब्रिटीज़ है उनको यहाँ पर वैक्सीन देके बोल रहे हैं कि हाँ I am feeling safe now, I am strong, I am strong, इस तरीके से यहाँ पर देखने को मिल रहा है। I am strong नहीं, I am strong, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल रही है। नो वोमिटिंग, नोशिया, है ना, थोड़े बहुत पेन, ये सब चीज़ें यहाँ पर हो रही है। बाकी कुछ इतना खास नहीं है इस आर्टिकल में भी, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन, इसमें इन्फॉर्मेशन रहनी चाहिए, कोई नॉलेज की बात नहीं है। चलिए आप चलते हैं हम न्यूज़पेपर पर, न्यूज़पेपर देखते हैं कौन-कौन सी चीज़ें हमें देखने को मिलती है। तो यहाँ पर हम आ गए हैं फ्रंट पेज पर और यहाँ पर फ्रंट इस पर अगर हम देखते हैं तो अगेन वही जो सुप्रीम कोर्ट कमेटी क्रैक्स, यहाँ पर फार्मर जो है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। अगेन वही फार्मर से रिलेटेड यहाँ पर अभी एग्जाम पर्सपेक्टिव से ये नहीं है। यहाँ पर फाइनेंस एंड नीति जो है रेड फ्लैग रेस की है before Adani clean sweep of 6 airports. यहाँ पर 6 एयरपोर्ट जो है उसका क्लीन स्वीप यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इसमें अगर आप देखोगे फाइनेंस मिनिस्ट्री नीति आयोग, उन्होंने यहाँ पर objections regarding 2019 airport bidding process इसमें यहाँ पर डाला है। तो ये चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। बेसिकली अगर आप देखोगे तो कौन-कौन से यहाँ पर आप देख सकते हो कि, अ, नंबर ऑफ एयरपोर्ट्स, ठीक है, 2020 अदानी ग्रुप यहाँ पर देखिए 8 एंड 2018 1, ठीक है, 8 है और यहाँ पर 1 है, ठीक है। नंबर ऑफ पैसेंजर्स हैंडल कितने यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, इस तरीके से आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर निकल कर आ रही है, बाकी इसमें भी कुछ खास नहीं है। और उसी के साथ यहाँ पर आप देखोगे तो, अ, जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ पावर है in India, regulator review 7 key sectors, telecom to pharma, airports to port, concession agreement जो है वो रिव्यू किए जाने चाहिए, यहाँ पर उसके बारे में बात की जा रही है। बाकी अगर आप देखोगे एग्जाम ओरिएंटेड इसमें भी कुछ खास नहीं है। बाकी नीचे भी आप देखोगे तो एग्जाम पर्सपेक्टिव से यहाँ पर एनसीबी जो है वो यहाँ पर निकल कर आ रहा है। तो एनसीबी के बारे में थोड़ा आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन जो है रहनी चाहिए। हालांकि हमने पहले के जो लेक्चर्स है उसमें इनके बारे में एनसीबी जो है उसके बारे में ऑलरेडी देखा हुआ है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर थोड़ा मतलब क्या है इसमें आपकी रिवीजन भी हो जाती है ना। नारकोटिक्स कंट्रोल ऑफ ब्यूरो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन रहना ज़रूरी है। तो एनसीबी फुल फॉर्म क्या होता है, नारकोटिक्स कंट्रोल ऑफ ब्यूरो, है ना। और ये कॉन्स्टिट्यूट किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 1986 में। कब किया गया था? 1986 में। Narcotics drugs and psychotropic substance act 1985, है ना। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर जो है उसके अंडर में हमें देखने को मिलता है।
एंड कौन सा आर्टिकल जो है वो हमें देखने को मिलता है, मतलब कौन से आर्टिकल पर बेस्ड है। तो ये आर्टिकल 47 जो है इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग्स, ये इंजूरियस होता है हेल्थ को, उस पर ये बेस्ड हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो इतनी चीज़ आपको यहाँ पर पता रहना बहुत ज़रूरी है। मतलब पेनाल्टी जो है ये प्रोवाइड करता है अगर कोई भी इलीगल ट्रैफिक जो है नारकोटिक ड्रग्स का करता है, ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। काफ़ी न्यूज़ में चल रहा है, इसलिए इसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन रहनी चाहिए। बाकी यहाँ पर नेक्स्ट असर देखने को मिल रहा है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। चलो आगे बढ़ो। नेक्स्ट है यहाँ पर थर्ड पेज जो है, थर्ड पेज पर भी अगर आप देखोगे to today eight thousand health care worker जो है वो detail on vaccine shot S M S के जरिए यहाँ पर मिलने वाला है। तो ये मतलब बेसिकली वही है जो कल हमने देखा था कि उनको प्रॉपर जो चीज़ें हैं वो बतानी चाहिए, प्रॉपर यहाँ पर इंफॉर्मेशन सभी को रहनी चाहिए, ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए, है ना। और अगेन यहाँ पर नारकोटिक्स केस हमें देखने को मिलता है, ठीक है, तो ये भी उसी से रिलेटेड है। बाकी नेक्स्ट अगर हम देखते हैं महाराष्ट्र स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़ अगर हम देखें तो इसमें भी कुछ ऐसी खास न्यूज़ नहीं है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाए। यहाँ पर आप देख सकते हो कि nurses A N Ms gear up for the role as vaccinator. तो देखिए क्या होता है, कभी कभार आप कभी आई ए एस ऑफिसर कोई डिस्ट्रिक्ट में हो, वहाँ पर अगर बोला जाए तो ये इन सब के रोल है, है ना, लेकिन उसी के साथ साथ आपके ऊपर भी जिम्मेदारी होती है, तो आप कैसे करोगे, अभी आपको पूरा हैंडल करना है, समझो। मतलब क्या है कि आप समझ लो आप एक डिस्ट्रिक्ट के आई ए एस ऑफिसर हो और वहाँ पर केसेस बहुत ज़्यादा है। अब ऐसे सिनारियो में अगर वैक्सीन आ रही है और आपको बोला जाए कि आपको इम्प्लीमेंट करना है, वैक्सीन को प्रॉपर तरीके से सब तरफ पहुँचा, पहुँचाना है, तो आप कैसे करोगे, जहाँ पर आपको जो करप्शन है वो भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, है ना। कि मतलब क्या हो रहा है कि ऐसे बोला जा रहा है कि ठीक है यार वैक्सीन जो है इतनी सारी है ना, प्राइवेट इसमें डाल दो, प्राइवेट लोगों को दे देंगे, यहाँ पर बोल दो कि हाँ इनको दे दी है करके, तो ऐसे भी देखने को मिलेगा। तो कैसे आप लड़ोगे, ये चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। मतलब हर चीज़, हर जो न्यूज़ देखने को मिल रही है ना, जो भी कॉन्ट्रोवर्शियल न्यूज़ है वहाँ पर आप खुद एक आई ए एस ऑफिसर बन के, I P S officer बन के वहाँ पर करो कि कैसे आप वो हैंडल करोगे, जिससे क्या होगा आपका अपने आप जो केस स्टडीज़ है उसमें पगड़ा जो है वो भारी हो जाएगा। नेक्स्ट अगर हम देखते हैं अगेन यहाँ पर स्टेट स्पेसिफिक न्यूज़ है जिसमें कुछ खास न्यूज़ जो है हमें देखने को, यहाँ पर एक जो मैनग्रोव है, मैनग्रोव वो देखने को मिल रहा है बेसिकली। तो यहाँ पर आ, क्या बोला जा रहा है, 1575 hectares of mangrove land along Konkan coast declared reserve forest. ठीक है, यहाँ पर बेसिकली क्या किया गया है, रिजर्व फॉरेस्ट जो है ये यहाँ पर डिक्लेयर किया गया है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर निकल कर आती है कि मैनग्रोव फॉरेस्ट जो है, है ना, मैनग्रोव फॉरेस्ट क्या होता है। देखिए मैनग्रोव अगर आप देखोगे ना तो मतलब ये समझ लो एक टाइप का फॉरेस्ट है जहाँ पर बेसिकली क्या ग्रुप ऑफ ट्रीज शर्ब्स हमें देखने को मिलते हैं जो कोस्टल जोन जो है उसमें आता है। ठीक है, कोस्टल जोन जो है वहाँ पर बेसिकली हमें देखने को मिलता है। ठीक है, और यहाँ पर जब रिजर्व फॉरेस्ट के ऊपर डाला गया है, ठीक है, मतलब बेसिकली यहाँ पर आप देखोगे तो स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है mangrove cell Thursday declare 1575 hectares यहाँ पर कायम है mangrove area along the Konkan coast. जो कोंकण कोस्ट हमें देखने को मिलता है, मतलब समझ लो कि महाराष्ट्र जो उसका वेस्टर्न पार्ट जो है वो हमें कोंकण देखने को मिलता है। ठीक है, रिजर्व फॉरेस्ट, ओके। और यहाँ पर आप देखोगे स्टेट गवर्नमेंट इसमें सेक्शन 4 जो है इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1927 का वो यहाँ पर इन्वोक किया गया है।
देखिए जो फॉरेस्ट है ना वो अलग-अलग टाइप के होते हैं। एक हमें जो रिजर्व फॉरेस्ट है वो देखने को मिलता है, एक हमें जो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट है वो देखने को मिलता है, और जो विलेज फॉरेस्ट है ये भी हमें एक देखने को मिलता है, ठीक है। तो रिजर्व फॉरेस्ट अगर हम बात करते हैं रिजर्व फॉरेस्ट की, तो ये मोस्ट रिस्ट्रिक्टेड फॉरेस्ट होते हैं, मोस्ट रिस्ट्रिक्टेड फॉरेस्ट, ठीक है। और स्टेट गवर्नमेंट जो उनके द्वारा ही किए जाते हैं। और अगर आप देखोगे फॉरेस्ट लैंड या जो वेस्ट लैंड होता है जो गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी है, रिजर्व फॉरेस्ट लोकल लोग जो होते हैं वो यहाँ पर प्रोहिबिटेड होते हैं, इसलिए मोस्ट रिस्ट्रिक्टेड फॉरेस्ट इसको बोला जाता है। देन प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट अगर हम देखते हैं, स्टेट गवर्नमेंट जो है वो एम्पावर है कि यहाँ पर कोई भी ज़मीन जो है वो रिजर्व फॉरेस्ट के ऊपर, प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट के ऊपर रखी जाए। अब इसमें जब प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट की हम बात करते हैं तो ये थोड़ा मतलब प्रोटेक्टेड होता है, ठीक है। पावर जो है वो यहाँ पर इशू करने की ये यहाँ पर जो गवर्नमेंट है उसके हाथ में होती है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर पता रहना चाहिए। मतलब बेसिकली अगर आप देखोगे तो स्टेट का कंट्रोल होता है ट्रीज पर, टिम्बर पर, फ्रूट्स पर, है ना, इन सब पर। एक विलेज फॉरेस्ट होता है जो यहाँ पर मतलब स्टेट गवर्नमेंट जो है वही असाइन करता है विलेज कम्युनिटी को। यहाँ पर विलेज कम्युनिटी जो है वो सब कुछ यहाँ पर देखती है, ठीक है। अब डिग्री ऑफ प्रोटेक्शन अगर हम देखते हैं, सबसे ज़्यादा रिजर्व फॉरेस्ट को मिलती है, फिर उससे कम अगर देखा जाए तो प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट को होती है, और सबसे कम विलेज फॉरेस्ट जो है उसको यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो अगर आप देखोगे यहाँ पर तो जो मैनग्रोव है उसके लिए पूरा रिजर्व फॉरेस्ट जो है उसमें डाला गया है, मतलब 100% प्रोटेक्टेड रहेगा। क्योंकि अगर आप महाराष्ट्र देखो इस तरीके से अगर, अ, महाराष्ट्र जो है वो देखने को मिलता है, तो ये वाला जो एरिया है ना, ये वाला है कोंकण का एरिया, ठीक है। मतलब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मुंबई में अगर खासकर आप देखो बरसात होती है तो पूरा बा-, बारिश का पानी जो है वो आ जाता है। अब मैनग्रोव जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, अगर वो सही तरीके से रहे तो फिर फ्लडिंग वर्डिंग जो है वो नहीं होती है, ठीक है। तो इसलिए उसको प्रोटेक्ट करने के लिए इस तरीके की चीज़ जो है वो यहाँ पर की जा रही है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो एक न्यूज़ जो है फार्म, फॉर्मर आईएएस ऑफिसर जो है गुजरात कैडर से उन्होंने बीजेपी को ज्वाइन किया है। अब यहाँ पर ये भी चीज़ बहुत निकल कर आ रही है, मतलब कौन सी कि पोस्ट रिटायरमेंट जॉब्स, मतलब बेसिकली कैसा है कि अगर किसी को रिटायरमेंट के लिए बहुत कम वक्त बचा है कोई आईएएस ऑफिसर को, तो फिर क्या होता है यहाँ पर पॉलिटिकल एजेंडा के साथ पूरा मतलब होता ही है तो पॉलिटिकल एजेंडा के साथ, लेकिन क्या होता है कि वो फिर चलो भाई हमको इसके बाद तो हम पार्टी में शामिल हो जाएंगे, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो हम पूरा गवर्नमेंट ओरिएंटेड काम करेंगे, तो यहाँ पर न्यूट्रल रह के काम नहीं कर सकते हैं, है ना। ये अगर आप देखोगे 1988 बैच के आईएएस ऑफिसर है, तो ये सब करने के लिए हम क्या पॉलिसीज निकाल सकते हैं ये भी यहाँ पर जानना बहुत ज़रूरी है। कूलिंग ऑफ पीरियड, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर हो गई। और फिर उसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो बाकी जो न्यूज़ है वो कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। यहाँ पर नेक्स्ट पेज पर अगर हम आते हैं तो वैक्सीन ड्राइव अगेन वही हो रहा है, ठीक है। और फिर यहाँ पर सीबीआई जो है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। सीबीआई ने उनकी ही officials, four of its officials bribes के लिए यहाँ पर किया हुआ है। तो मतलब आप समझ रहे हो किस तरीके से जो पकड़े हैं वो हो रहे हैं।
सीबीआई उसके बारे में हमने देखा हुआ है, ये एक इन्वेस्टिगेटिंग पुलिस एजेंसी है इंडिया में, है ना। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो एंटी करप्शन क्राइम हो जाए, इकोनॉमिक क्राइम हो जाए, स्पेशल क्राइम हो जाए, ये सारे क्राइम जो है वो हैंडल कर सकती है। और सीबीआई जो है न्यूज़ में इसलिए चल रही है क्योंकि यहाँ पर कंसेंट जो है वो देना पड़ता है। जैसे कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है उन्होंने अपना जनरल कंसेंट जो है वो निकाल लिया था। क्या होता है, कुछ ऐसे राज्य होते हैं जो जनरल कंसेंट दे देते हैं कि हाँ चलो कोई भी केस आप कर सकते हो, अगर उनको जनरल कंसेंट ना मिला हो तो स्टेट में जाने से पहले उनको परमिशन लेनी पड़ती है, ठीक है। तो इसके तहत यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। और सीबीआई डायरेक्टर जो है दो साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं, उसमें प्राइम मिनिस्टर हेड होते हैं कमेटी में, जो कमेटी डिसाइड करती है, बाकी मेंबर्स लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं, होम मिनिस्ट्री से होते हैं, ठीक है। और दो साल का यहाँ पर टेन्योर होता है। और काफ़ी मतलब चैलेंजेस भी काफ़ी ज़्यादा है कि इनकी क्रेडिबिलिटी जो है उस पर खतरा मंडराता रहता है, अकाउंटेबिलिटी नहीं रहती है, जो पर्सनल है उनका शॉर्टेज रहता है, लिमिटेड पावर रहती है, रिस्ट्रिक्टेड एक्सेस रहता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमें देखने को मिलती है सीबीआई के बारे में। बाकी अगर हम एक्सप्लेन सेक्शन देखते हैं तो वो हमने देखा है, एडिटोरियल आइडियाज़ पेज कुछ भी नहीं है, वर्ल्ड पेज अगेन वही सारी चीज़ें हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर एक जो खास न्यूज़ निकल कर आ रही है ना, वो ये है कि पिग पेंटिंग जो है ये वर्ल्ड ओल्डेस्ट केव आर्ट जो है ये यहाँ पर देखने को मिल रहा है। मतलब ये जो पेंटिंग यहाँ पर आपको नज़र आ रही है, ये पेंटिंग लगभग 45,500 साल, जी हाँ 45,500 ईयर्स पुरानी है, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। तो ये इंडोनेशियन आइलैंड जो है वहाँ पर हमें केव में डेकोरेट हुई हुई पेंटिंग जो है वो देखने को मिलती है, ठीक है। और एटलीस्ट 43,000 मतलब 44,000 जो है उतनी पुरानी तो यह है ही, ऐसा यहाँ पर इस पेंटिंग के बारे में बोला जा रहा है। तो ये भी चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट जाती है हमारे आर्ट एंड कल्चर पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो इसके बारे में भी आपको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन जो है वो रहनी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ टीम जो है वो वुहान में अराइव हुई है इन्वेस्टिगेट करने के लिए। अब मतलब पूरा रामायण ख़त्म हो गया, अब यहाँ पर ये कर रहे हैं कि क्यों यार ऐसा क्यों हुआ है, ये नहीं होता है। यहाँ पर अगर हम इकोनॉमी सेक्शन देखते हैं तो यहाँ पर सिर्फ एक ही एन सी एल टी जो है उसके बारे में देखने को मिल रहा है। N C L T national company law tribunal, basically insolvency and bankruptcy code जो है, जो यहाँ पर, अ, जो भी प्रॉब्लम आते हैं कंपनी में उसका छुटकारा पाने के लिए लाई जाती है। Insolvency and bankruptcy board of India उसको देखती है। NCLT national company law tribunal में जा सकते हो अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है। इसमें अगर ना हो तो national company law appellate tribunal में जा सकते हो, उसमें भी ना हो तो सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो। तो इतनी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको रहनी चाहिए। कंपनी जो है कोई भी अगर कॉन्फ्लिक्ट होता है तो वो यहीं पर जाते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में हमें ये देखने को मिलता है। बाकी कुछ खास ऐसी न्यूज़ नहीं है जो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो, बाकी स्पोर्ट्स में भी नहीं है। यहाँ पर इंडियन आर्मी डे पर हम रियल हीरोज़ को यहाँ पर सैल्यूट करते हैं। इंडियन आर्मी के जो भी जितने भी जवान हैं जो शहीद हुए हैं, जो सर्व कर रहे हैं, उन सभी को हमारा नमन, उन सभी को हमारे दिल से शुक्रिया और सैल्यूट। और इसी तरह जो देश है हमारा वो सुदृढ़ होता रहे, हम भी देश के लिए कंट्रीब्यूट करते रहे, और यही प्रार्थना के साथ इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। So thank you very much. Video अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।